Hi guys, welcome back to your YouTube channel Pandey ji technical. तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि जो बीटीयूपी के तरफ से एक बहुत बड़ी खबर आ रही है, यानी कि ब्रेकिंग न्यूज़ आ रहा है कि पॉलिटेक्निक व इंजीनियरिंग कॉलेजों में आइसोलेशन वार्ड बनना शुरू हो जाएगा। इससे semester exam पर क्या प्रभाव पड़ेगा, क्या आपका semester exam लेट से हो सकता है, तो वीडियो को हमारे शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा। और आप हमारा चैनल देख रहे हैं Pandey ji Technical. अगर आपको एजुकेशन से रिलेटेड कोई भी इन्फॉर्मेशन सबसे पहले चाहिए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि हमारी आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले पहुँच सके। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, जो ये खबर है वो इस प्रकार है कि पॉलिटेक्निक व इंजीनियरिंग कॉलेजों में आइसोलेशन वार्ड बनना शुरू। राज्य ब्यूरो लखनऊ, कोरोना वायरस के बढ़ते संक्रमण को देखते प्राविधिक शिक्षा विभाग ने सभी पॉलिटेक्निक संस्थानों, इंजीनियरिंग कॉलेज का कॉलेजों का निर्देश दिए हैं कि वह अपने हॉस्टलों के खाली कमरों को आइसोलेशन वार्ड में तब्दील करें। प्राविधिक शिक्षा मंत्री कमल रानी वरुण ने बताया कि इसके तहत अभी तक एक सौ सैंतालीस राजकीय पॉलिटेक्निक और उन्नीस अनुदानित पॉलिटेक्निक संस्थानों के दो सौ इकतालीस हॉस्टलों के पाँच हज़ार सात सौ सत्तावन कमरों में से एक हज़ार कमरों को आइसोलेशन वार्ड में तब्दील कर दिया गया है। यानी कहने का ये मतलब है कि जो कोरोना वायरस यानी कि कोविड नाइन्टीन है, उसको देखते हुए प्राविधिक शिक्षा परिषद यानी कि यूपीबीटी ने एक निर्णय लिया निर्णय लिया है कि जितने निजी या फिर राजकीय यानी कि गवर्नमेंट और प्राइवेट कॉलेज हैं उसमें आइसोलेशन वार्ड बनाना शुरू कर दिया जाए। उसके बाद से बाकी और कमरों को ज़रूरत के अनुसार आइसोलेशन वार्ड में तब्दील करने का काम किया जा रहा है। इसी तरह सभी सरकारी इंजीनियरिंग कॉलेजों व प्राइवेट इंजीनियरिंग कॉलेजों के हॉस्टल खाली कमरे आइसोलेशन वार्ड में तब्दील होंगे। ज़रूरत पड़ने पर स्वास्थ्य विभाग इनका उपयोग कर सकेगा। यानी कि अभी तक जो है वो एक हज़ार बन बन चुके हैं आइसोलेटेड वार्ड। तो फ्रेंड्स, अब ये कहने का मतलब ये है कि जितने भी गवर्नमेंट और प्राइवेट कॉलेज है उसमें हॉस्टल है, उसमें आइसोलेशन वार्ड बनाना शुरू कर दिया जाएगा। उन्होंने सभी संस्थानों को निर्देश दिए कि वह प्रतिदिन परिसर में परिसर में सैनिटाइजेशन करे ताकि कोरोना वायरस का संक्रमण बढ़ने से रोका जा सके। सभी निजी पॉलिटेक्निक व इंजीनियरिंग कॉलेजों के चेयरमैन को निर्देश दिए कि वह अपने यहाँ कार्य कर रहे शिक्षक, शिक्षकेतर कर्मचारी को लॉकडाउन के दौरान का पूरा वेतन दे। और एक ये भी खबर है कि उन्होंने कहा है अपने चेयरमैन को कि जितने भी शिक्षक कार्य कर रहे हैं, कर्मचारी हैं, उनको लॉकडाउन के दौरान का पूरा वेतन जितना देना है वो दे दें। अब बात करते हैं हम लोग की semester exam पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा। तो देखिए, semester exam हो सकता है कि लेट से हो, अभी कोई ऑफिशियल नोटिफिकेशन यानी कि न्यूज़ नहीं आया है आपको आपके जो है वो एग्ज़ाम को लेकर। तो इससे हो सकता है कि आपका जो एग्ज़ाम है वो लेट से हो, क्योंकि आइसोलेशन वार्ड बनाया जा रहा है जितने भी हॉस्टल हैं। अब देखिए ये कोरोना वायरस जब ख़त्म होगा तभी आपका हो सकता है एग्ज़ाम हो। मैं आप लोगों को फिर से बता रहा हूँ, कोई कोई भी अभी ऑफिशियल नोटिस नहीं आया है बोर्ड के तरफ से आपकी आपका एग्ज़ाम कब होगा। अगर आप आ जाता है तो मैं आप लोगों को वीडियो के माध्यम से बता दूंगा कि आप लोग का एग्ज़ाम कब होगा। तो फ्रेंड्स आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा और वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक करना नहीं भूलिएगा। Thank you. जय हिंद, जय भारत।